भारतीय जनता पार्टी ने प्रचंड जीत के साथ दोबारा सत्ता में वापसी की है और तीन दशक से ज़्यादा का वक्त हो गया है कि जब किसी सत्तारूढ़ दल ने पर दोबारा जनता ने भरोसा जताया। इसके लिए हमारे साथ बात करने के लिए आगरा की राजनीति के धुरी Raja Aridaman सिंह जी हैं, जो चार मुख्यमंत्रियों के मंत्रिमंडल में वो कैबिनेट मंत्री रहे हैं, हमारे साथ हैं। सर, किस तरह से आप इस जीत का analysis करते हैं? आपकी जो धर्मपत्नी हैं वो भी दोबारा यहाँ से बास विधानसभा से विधायक चुनी हैं, किस तरह से analysis करते हैं? क्या क्या ऐसे फैक्टर्स रहे जिस जिसकी वजह से बीजेपी ने दोबारा सत्ता में वापसी की?
देखिए, इसमें जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी की और अपने yogi आदित्यनाथ जी की, आदरणीय yogi आदित्यनाथ जी की जो कल्याणकारी योजनाएं केंद्र सरकार की और प्रदेश सरकार की, ख़ास तौर पर जो डबल राशन जो इस कोरोना काल में दिया है, उसको बड़े पैमाने पर जो आधी आबादी महिलाओं को प्रभावित किया है। और, और जितनी भी जो उससे फिर वो शौचालय, आवास और अनगिनत ऐसी योजनाएं हैं। लेकिन जो महिलाओं का समूह बनाया गया आदरणीय yogi आदित्यनाथ जी ने, जो समूह बनाने के लिए महिलाओं को सशक्तिकरण के लिए उन्होंने घर से आगे निकाला और कहीं ना कहीं उनको आर्थिक रूप से इसकी मजबूती मिली और बाहर लग निकल के काम करने का जो सरकारी सहयोग मिला, उससे वो भी प्रभावित।
सर, तमाम पॉलिटिकल एनालिस्ट कह रहे हैं कि राशन और सुशासन, एक तरफ राशन यानी किचन की गारंटी जो लोअर मिडिल क्लास है और और निम्न आय वर्ग है, दूसरी तरफ लोगों में सुरक्षा का भाव, ये सारी चीज़ें एक लोगों ने इस चीज़ को पसंद किया और बहुत बड़े खुले दिल से बीजेपी को वोट किया।
हाँ, बिल्कुल ये सही है कि जो अपराधियों पे जो कड़ाई की है आदरणीय मुख्यमंत्री आदित्य योगीनाथ जी ने, जिन्होंने क्राइम के प्रति नो टॉलरेंस, ज़ीरो टॉलरेंस वाली जो नीति अपनाई थी और उन पे तुरंत जो कार्रवाई होनी चाहिए थी वो हुई और पेशेवर अपराधियों में एक भय पैदा हुआ जो अपनी बेल कैंसिल करा करा कर अपने जेल में घुस गए। और ये जो पेशेवर अपराधी थे उनका और महिलाओं में इसका सुरक्षा और खा, ख़ास तौर पर महिलाओं में एक सुरक्षा का माहौल माहौल पैदा हुआ कि हम अब सुरक्षित हैं, पुलिस को फ़ोन करने से तुरंत रिस्पॉन्स होते हैं।
जो भाव विकसित हुआ।
और ये रोमियो स्क्वाड है, ये 1090 पे तुरंत कॉल करें या 112 पे कॉल करें तो पुलिस जो रिस्पॉन्स होता है वो सुरक्षा का भाव पैदा किया।
Akhilesh Yadav को आपको क्या लगता है ओवर कॉन्फिडेंस के शिकार हो गए या उनकी जो कहा जाए मित्र मंडली है उनको गलत फीड करती रही, वो ज़मीनी धरातल पर पब्लिक क्या सोच रही है उसे भाप नहीं पाए? आप कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, मैं ये नहीं कह सकता वो क्या क्या कर पाए या नहीं कह पाए, लेकिन हाँ उनके सलाहकारों में सीनियर्स की कमी रही जैसा कि मैं अनुभवी राजनीतियों की कमी रही और उनको ऐसा लगा कि अब हमारी सरकार बनी रही है, तो चाहे ओवर कॉन्फिडेंस हो या जो कुछ भी हो, लेकिन जो बीजेपी के रणनीतिकारों ने और प्रदेश और देश के जो संगठनात्मक जो रणनीतिकार थे, उनने जिस हिसाब से ये चुनाव लड़ा और लड़वाया, वो कहीं ज़्यादा उनसे कुशल और नेतृत्व भी है और आदरणीय मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री का नेतृत्व प्रदेश और देश स्वीकार कर चुका है।
एक बड़ा सवाल ये है कि इसका अगर analysis लगातार सब लोग कर रहे हैं जो पॉलिटिकली अप्रोच रखते हैं, बीएसपी का पूरा वोट शिफ्ट हो गया बीजेपी में, करीब बाईस फीसदी से ज़्यादा 2017 के विधानसभा चुनाव में उन्होंने वोट लिया, वो ग्यारह प्रतिशत के करीब हो गया करीब, तो आपसे करीब ग्यारह दस ग्यारह फीसदी का ये वोट बैंक बीजेपी को मिलना, क्या किस किस तरह से इसको आप देखते हैं? एक मात्र सीट निकली है बलिया के रसड़ा से उमाशंकर सिंह की, बताया जाता है वो भी उनकी व्यक्तिगत छवि पर निकली है।
देखिए, ये जो बसपा का जो वोट, ये जो गरीब तबका का जो वोट था वो इससे प्रभावित हुआ है बीजेपी की कल्याणकारी योजनाओं से और आदरणीय मुख्यमंत्री की और प्रधानमंत्री की जो छवि है, और जहाँ गरीब उनके प्राथमिकता पे है, जैसे जो संस्थापक सदस्य और अध्यक्ष भी रहे पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी पे विचारों पे जो पार्टी काम कर रही है, तो गरीबों को छोड़ा नहीं है। उसमें खास तौर पे जो दलित वर्ग है वो इसमें को ये महसूस कर रहा है,
यानी अंत्योदय की जो कहा जाए विचारधारा है, अंतिम व्यक्ति का उदय, तो वहां जो तमाम लाभकारी योजनाएं पहुंची और
पहुंची तो उनको ये एहसास हुआ कि ये वास्तव में जो कहते हैं बीजेपी वाले उसी पे ही दोनों सरकारें काम कर रही हैं और ये लाभान्वित हो रही हैं, और उनको ये दिखने को भी महसूस भी करने लगे कि बसपा सरकार नहीं बना रही है तो हम क्यों ना भटकें, और जो हमको लाभ दे रहा है, जो हमको फ़ायदा पहुंचा रहा है, उनके साथ हम क्यों ना जुड़ें।
तो कुल मिला के सर कास्ट बैरियर्स टूट गए। कहते हैं Uttar Pradesh की राजनीति जातिवाद पर आधारित है, तो इस बार क्या लगता है कास्ट बैरियर्स, कास्ट इक्वेशन सारे धराशायी हो गए?
नहीं, कास्ट ओकेजन अपनी अपनी सोच से वो ओकेजन करते हैं, लेकिन जो प्रचंड बहुमत बीजेपी को मिला है वो अपने हिसाब से उनकी जो योजनाएं उसका लाभ सभी कास्टों को मिला है और सभी जातियों को मिला है, तो कहीं ना कहीं वो जातियां प्रभावित हुई हैं, जो कमज़ोर वर्ग की जातियां हैं, वो सहायता जो उनको मिलती है उसको वो पहचानते हैं और ग्रहण करते हैं, और उनमें भी ये समझदारी बढ़ती जा रही कि कौन केवल बातों से लुभा रहा है, कौन काम करके हमको दे रहा है।
कौन बातों से लुभा रहा, कौन काम करके दे रहा। तो तमाम ऐसी जातियां जो सीधे सीधे बीजेपी सरकार की लाभकारी योजनाओं से लाभान्वित हुई हैं, उन्होंने बढ़ चढ़कर बीजेपी को वोट किया और यही वजह है कि एक बार प्रचंड बहुमत से भारतीय जनता पार्टी ने सत्ता में वापसी की है। ये कहना है पूर्व मंत्री Raja Aridaman सिंह का। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।